जैसरी कृष्णा राधे राधे हम जीवन में मेहनत तो बहुत करते हैं और सफलता पाने के लिए दिन राध एक कर देते हैं लेकिन इसके बाबजूत प्रगती नहीं होती लोग लगता है जैसे हमारे तरकी से जलते हैं कई बार तो हस्ते खेलते परिबार को नजर लग जाती है और धन की इस्तिती मजबूत जब होती है तो खुसियां रहती है लेकिन किसकी नजर लग गई कि सब कुछ समाफ अब पुजा पाठ करने के बाद भी फायदा नहीं हो प नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं धर्मा सर्माग आज हम बात करेंगे हल्दी की हल्दी तो हर किसी के घर में होता है किचन की सान है हल्दी और बिना हल्दी का तो खाना भी नहीं बनता और ना ही कोई सुब मंगल कारे हो सकते हैं क्योंकि हल्दी सगु स्वास्त के लिए भी बहुत लापकारी है इसकिन के लिए भी अच्छा होता है लेकिन आज हम आपको खास बाते बताएंगे जो तिस में आपकी कई की परेसानियों को दूर करने का काम भी हल्दी करता है और हल्दी पीला वाल जो हल्दी है वह देव ग्रु से समंदर रखता है अब गरू की कैसी भी परेसानी हो यह संतान समंदी है धन संBob समंदी मुस्किले हो पढ़ाई समंदी मुस्किले हो या फिर आपके करियर रोजगार समंदी मुस्किले हो महिलाओं के विवाह के समंदी कोई भी तकलीफ हो तो यह हल्दी बहुत काम का होता है जोतिस के अनुसार अगर आप रोज नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डा में थोरा सा हल्दी लगा कर खुद के माथे पे कंट पे या फिर कलाई पे कहीं भी एक जगह तिलक करके घर से निकलते हैं तो आपके कारे बनने लगते हैं कारे सिद्धी होती है और अगर घर में ज्यादा वास्तू दोसो तो यह हल्दी आपके घर के वास्तू दोसको भी अब ऐसे में आप पीली हल्दी की गांठ यानि साबूत हल्दी आप पीले धागे में गुरुवार की सुबर धारन करें तो यह भी पीला पुखराच के इतना ही फल देता है क्योंकि इसमें भी वही सारे गुन है आज हम बरकत के लिए मालक्ष्मी की क्रिपा पाने के लिए एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे जो आपके कीचन का हल्दी है वहीं पर इस प्रियोग को करें आपका भागे भी बढ़ेगा और बरकत भी होती चले जाएगी तो छोटा सा प्रियोग को करने के लिए आप ये कभी भी कर सकते हैं और किसी भी दिन कर सकते हैं अगर गुर के हर परिशानी को दूर करता है लेकिन उसके पहले एक बात जानने भूल कर भी हल्दी और नमक एक साथ मत रखिएगा वरना जीवन में कनफ्यूजन की समस्या परिशान करेगी सही समय पर सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे आप इसलिए हल्दी और नमक एक जगह मत रखिए अलग अलग रखिए अब यहां पर हल्दी रखा है थोरी दूरी पर नमक रखिए तो इस तरह से रखिए और इसके साथ ही आज हम बात करेंगे कि हल्दी के डब्बे में ऐसा क्या रखिए कि मालक्षमी आपके घर में ही रहे और साथ ही जीवन में बरकत होती रहे वैसे तो हल्दी आपके कीचन की ही हल्दी की बात करेंगे लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा जो गुरुवार का दिन होता है ना चुकि गुरु का संबंध हल्दी से होता है तो इस दिन एक बात हमेशा याद रखिए अगर आपका गुरु मजबूत हो या कमजोर हो लेकिन ए यहां पर पती और संतान की उन्नती भी माना जाता है रुख जाता है इसलिए महिलाओं को खास गुरुवार के दिन चाहे कुछ भी हो जाए बाल ना धोए तो आज हम बात कर रहे हैं अपने कीचन के हल्दी के डब्बे में आप क्या डालें देखिए वास्तु की दृष्टी स हल्दी बहुत महत्पूर्ड है अगर घर की नकात्मक उर्जाओं से आप बचना चाते हैं तो अब घर के बॉंडरी वाल पर अगर हल्दी से रेखा बना दी जाए तो घर में नकात्मक उर्जा प्रवेशी नहीं कर पाता है और हर कोई स्वस्त रहता है अब मान लेते हैं आ दीजे बाहर की तरफ से इससे आपके घर में नकात्मक सक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती अगर बिभा होने में बहुत परिसानी आ रहा हो या बैवाही जीवन में लग रहा हो जैसे अब सब खत्म होने वाला है तब नियमित रूप से भगवान सुरी को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अरफित करें अगर आप चाहते हैं मा लक्षमी की किरपा बनी रहे तब रभी बार का दिन छोड़कर बाकी के दिन आप जो सुरी भगवान के निमित जल अरफित करेंगे वो तुलसी के पेड़ में ही डालिएगा हल्दी वाला जल इससे आपकी तुलसी भी हरी भरी रहेगी और भगवान सुरी की किरपा से आपका गुरू भी मजबूत हो जाएगा कई बार क्या होता है मा लक्षमी को परसंद करने के लिए आप बहुत प्रयास करते हैं लेकिन मा है कि लगता है जैसे रूट गई है क्या करेंगे तब ऐसे में आप एक प्रयोग करें लगातार कुछ दिनों तक करें आपको लाब होगा अगर आपके आसपास आम का पत्ता है गाच है तो एक पत्ता ले आईए अब एक बरतन में पानी ले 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 उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और इस आम के पत्ते के सहारे आप पूरे घर में थोड़ा थोड़ा छिड़क दें बाकी का बचाओवा पानी पौधे में डाल दें अगर आम का पत्ता ना मिले तो किसी पुस्प के सहारे ऐसा कीजिएगा हल्का हल्का सा छीटा डालिएगा हल्दी की सुगंद एक तो नकारतमक उर्जा को भगा देता है और दूसरा घर में खुसिय गुन होते हैं दैवी गुन यानि यह बिलकुल एक भगवान का आसिरवाद लियावा ही होता है इसलिए आपने देखा होगा विवाग के समय बर्वधू को हल्दी अर्फित की जाती है ताकि तमाम परिसानियों से बाधाओं से बचाया जा सके तो हल्दी आपके जीवन में आपको सफलता दिलाने वाला सबसे मुख्य वस्तू है अगर पेट समंदी समस्या हो खास कर जैसे आपका गुरू गडबड है पेट की बहुत परिसानी है तब आप नियमित रूप से पास के किसी मंदिर में हल्दी का दान करे तो लाब होता है अब हम बात करते हैं आपके क किचन की देखिए हमने टॉपिक रखा है कि अपने घर के किचन में हल्दी के डब्बे में क्या डालें तो आपके जो घर में किचन में हल्दी का डबा है उसमें एक तो आप सबसे पहली बात आप हल्दी के डब्बे में 5-6 साबुत लाल मिर्च रख दीजिए याद रखिए 5-6 साबुत लाल मिर्च ऐसा करने से आपके घर में अगर किसी ने कुछ किया है टोना टोटका या भी किसी भी तरह का कोई चीज तो वो एक तो आएगा नहीं आपके उपर असर ही नहीं करेगा और अगर किसी ने किया है तो वापस उसके पास जला जाएगा आप हल्दी से अराम से खाना बनाएए और छुटा-छुटा साबुत मिर्च लाल सुखा हुआ देखकर उसमें डाल दीजिएगा ये मिर्च अगर आप चाहें तो बाद में यूच कर सकते हैं खाने में कोई दिकत नहीं है लेकिन उसमें डाल कर रखें आप और आपके घर वाले सुरक्षित बने रहेंगे और मस्तलाइब जीएंगे तो ये सिंपल प्रियोग है लेकिन भगवान स्रीहरी और मा लक्ष्मी की परतीमा आपके घर में अगर है भगवान विश्णु मा लक्ष्मी या राधा कृष्ण का भी तस्वीर है तो एक छोटा सा प्रियोग कीजिए आपकी मन चाही मुराद पूरी होगी क्या करेंगे एक कागज लेने किसी भी क्रार का कागज उससे फरक नहीं पड़ता उसमें एक चुटकी हल्दी या पांच चुटकी हल्दी डाले पुडिया बना ले अपनी मनोकामना कहें और भगवान की तस्वीर के पिछे चिपा दे है जब मनोकामना पूरी हो जाए तो तुलसी की मिट्टी में इसको डाल दीजिएगा हल्दी को कागज को कई फेक दीजिएगा साइट ऐसा करने से मन्चाही मनोकामना पूर्ण होती है चाहे वो मनोकामना आपकी नौकरी का हो आपके बिवाह का हो संतान का हो अपने मकान दुकान का हो कोई भी मनोकामना हो अति चल्दी से उसका सूपफल भी आपको मिलने लगता है तो बहुत सिंपल तरीके से हमने हल्दी के प्रियोग के बारे में आपको बताया और ये भी कहा कि कैसे आप अपने गुरू को बहतर करें तो जानकारी कैसी लेगी जरूर बताईएगा फिलाल हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट ग्रैंड्धर्मासमाग.com गूगल सचकर के आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिस्किस्वने मिल जाएगा धन्यवाद प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब जरूरूरू